Hello students, welcome back to online classes of Bright Academy Public School for class first subject Hindi. हमने पिछले क्लास में आ की मात्रा पढ़ी थी, आज हम पढ़ेंगे छोटी ई की मात्रा। चलिए अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। आप यूकेजी क्लास में पढ़े हैं, आपको बस यहाँ रिवीजन करना है और अगर आप भूल गए तो आप ध्यान से फिर से सीखिए। आ चिड़िया आ, हर दिन आ, बगिया आकर दाना खा, ना ना गिन मत, मन भर खा, दाना खाकर उड़ मत जा, बढ़िया बढ़िया गाना गा, गा कर सबका दिल बहला। हम छोटी ई की मात्रा पढ़ रहे हैं, ठीक है? आप ये फिर से बोल कर अच्छे से पढ़िएगा। चलिए अब इसका अभ्यास प्रश्न हम देखते हैं। मौखिक, बोल कर पढ़ो, ये आपको बोल बोल कर पढ़ना है। चिड़िया, किताब, तकिया, इसी तरह और भी लिखा है, किताब, नारियल, किशमिश, किसान। तो आप ये ध्यान से बोलकर पढ़िएगा। खाली जगहों में अक्षर लिखकर शब्द बनाओ। यहाँ पर खाली जगह दिए गए हैं, आपको यहाँ पर अक्षर लिख के पूरे शब्द बनाने। कौन सा अक्षर यहाँ होगा कि ये शब्द बनेगा, आपको ये सोच कर लिखना है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। छोटी ई की मात्रा वाले आठ शब्द लिखना है। आपको छोटी ई की मात्रा लगे वाले आठ शब्द लिखने हैं। तो आप ध्यान से सोचिएगा कि क्या शब्द आप लिखोगे जिसमें छोटी ई की मात्रा लगी है। जैसे यहाँ पे लिखा है ना, किताब, नारियल, इसी तरह आपको और आठ शब्द सोचकर लिखने हैं जिसमें छोटी ई की मात्रा लगी है। मैं और भी अभ्यास प्रश्न आपको दिखाती हूँ। देखिए प्रश्न एक, छोटी ई की मात्रा लगाकर शब्द पूरा करो। आपको छोटी ई की मात्रा लगानी है। छोटी ई की मात्रा आगे के साइड से लगती है, तो आप जो भी यहाँ पे शब्द लिखे उसमें छोटी ई की मात्रा लगा के उन्हें पूरा करना है। चलिए देखिए, पहला स लिखा है ता रा, तो हमें स पे छोटी की मात्रा लगानी है। क्या बन गया ये? सी तारा। इसी तरह दूसरा एग्जाम्पल देखिए, ब ल, यहाँ पे आगे से हम छोटी की मात्रा लगाएंगे, क्या बनेगा? बी ल, बिल।
इसी तरह और भी दिए गए हैं, आपको छोटी की मात्रा लगा के शब्द पूरा करना है। प्रश्न दूसरा, खाली स्थानों में छोटी ई की मात्रा वाले अक्षर लिखकर शब्द पूरा करो। आपको इन खाली स्थानों में सिर्फ छोटी ई की मात्रा वाले ही अक्षर लिखना है और ये शब्द पूरा करना है। मैं पहला उदाहरण आपको बताती हूँ। जैसे लिखा है ख लिखा है, तो यहाँ कौन सी छोटी ई की मात्रा वाले अक्षर होने चाहिए? ख, टी, या। ऐसे ही छोटी ई की मात्रा वाले अक्षर लिखिएगा जिससे हमारा एक शब्द बने, खटिया। इसी तरह यहाँ पे और भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, आपको खुद से करना है, ये आपके लिए होमवर्क है। प्रश्न तीसरा, चित्र पहचान कर उनका नाम लिखो। चित्र देखिए किसका चित्र बना है का, मैं बताती हूँ आपको। की ता ब, किताब। किसका बना है? किताब, है ना, किताब का चित्र बना है। इसी तरह और भी चित्र बने, आपको चित्र पहचान कर उनके नाम लिखना है। पेरेंट्स, आप बच्चों को और भी इस तरह चित्र बना के उनके होमवर्क कॉपी में दीजिएगा ताकि वो उनका नाम लिखे और पहचान सके कि क्या चित्र बना है। ओके स्टूडेंट, अपना वर्क साफ और सुंदर अक्षर में कीजिएगा। Bye bye.